MOVIE की शुरुआत होती है और हमें देखने को मिलता है बहुत सारे जंगी जहाज और प्लेन यूरोप की ओर बढ़ रहे होते हैं नाजी जर्मनी पे अटैक करने के लिए। उसके बाद एड नाम के लड़के को दिखाया जाता है, वो अपने साथियों के साथ एक प्लेन में रहता है जिनको काम मिला होता है नाजी जैमिंग टावर को डिस्ट्रॉय करने के लिए, और वो ये काम पैराशूट की मदद से वहां उतर कर करने वाले रहते हैं। तभी उनका सार्जेंट आता है और उन्हें फोर्ड नाम के आदमी से मिलवाता है जिसे इस काम के लिए बुलाया गया है, और उन्हें प्लेन से उतरने के बाद फोर्ड की बात मानने का ऑर्डर देता है और कहता है सब तैयार हो जाओ। उसके बाद दुश्मन के एरिया में पहुंचते ही बहुत सारे बॉम्बिंग स्टार्ट हो जाती है जिससे वो तैयार हो जाते हैं उतरने के लिए, पर अचानक से उनके प्लेन को एक बॉम्ब हिट कर देता है और वो नीचे की ओर गिरने लगते हैं और सब आनन फानन में कूदने लगते हैं। तभी जब एड की बारी आती है और वो कूदता है और जा गिरता है पानी में, और जब वो थोड़ी देर बाद पानी से बाहर निकलता है तो उसे एक आवाज सुनने को मिलती है। उसके बाद जब वो वहां जाके देखता है तो उसके सार्जेंट को नाजी सोल्जर घेरे रहते हैं, और जब एड अपनी गोली चलाने के लिए सोचता है तो वैसे ही फोर्ड उसे आके रोक लेता है और एड अपने सार्जेंट को मरते हुए देख रहा होता है और फोर्ड से कहता है ये सब तुम्हारे कारण हुआ है। तब फोर्ड कहता है हम कुछ नहीं कर सकते हैं, हमें जो काम मिला है वो इम्पोर्टेंट है, और फिर उन्हें वहां से आगे बढ़ते हुए दिखाया जाता है। तभी उन्हें कुछ आवाज सुनाई देती है और जब वो छुप कर एक कोड पहले बोलते हैं तो फिर दूसरी ओर से भी रिप्लाई आता है। तब वो समझ जाते हैं कि उनकी टीम के और भी कुछ मेंबर बचे होते हैं जिसमें से डॉसन, टिबेट और चेस नाम के लोग होते हैं और वो आगे बढ़ रहे होते हैं। इसी बीच उनका साथी डॉसन लैंडमाइन पर पैर रखने के कारण उड़ जाता है और वो सब भी सुन्न हो जाते हैं थोड़े देर के लिए। फिर और जो कि उनका ग्रुप का लीडर और कॉर्पोरल होता है वो उन्हें कहता है अपनी गन में नाइफ डालकर उनकी मदद से आगे बढ़ने के लिए, और सब ये कर फोर्ट के पास पहुंचते हैं। और जब वो आगे की ओर थोड़ा फ्रेश हो रहे होते हैं तभी तिब्बत और चेस को कुछ अजीब सा मिलता है। तभी एक क्लोई नाम की लड़की उन्हें दिखती है, वो भी उन्हें देखती है और उन्हें जर्मन सोल्जर समझकर वहां से भागने लगती है, पर वो उसे पकड़ लेते हैं और जब उससे पूछते हैं तो एड उनकी लैंग्वेज बोल सकता है और तभी उन्हें ये पता चलता है कि वो भी उन नाजी सोल्जर से नफरत करती है। और फिर वो उसे एक प्लेस के बारे में पूछते हैं तो वो उन्हें वहां ले जाती है जो कि उसके विलेज के कुछ दूर पे ही होता है, और वो सब क्लोई के विलेज के नजदीक पहुंचकर वहीं रुक जाते हैं और एड को क्लोई को पकड़ कर रखने के लिए कहते हैं जब तक वो।
उसकी कही बात सब सही साबित ना हो जाए। अगर जरा सा भी झूठ निकले और वो ना आ पाए तो क्लोई को गोली मार दे। ये कहकर फोर्ड तिब्बत और चेस के साथ वहाँ से निकल पड़ता है। तभी क्लोई कुछ देर इंतजार कर वहाँ से भागती है अपने घर के लिए और एड भी उसके पीछे भागता है और उनके भागने के दौरान आवाज होता है। तभी क्लोई एड को वहाँ बगल में गड्ढे में धकेल देती है छुपने के लिए और जब क्लोई की पड़ोसन अपनी विंडो से बाहर देखकर जर्मन सोल्जर को बुलाती है जहाँ वो उन्हें चेक कर रहे होते हैं, वही एड उन्हें छुप कर देख रहा होता है। पर उन सोल्जर का एक हायर रैंक ऑफिसर उन्हें आके डांटा है और कहता है क्लोई को जाने देने के लिए और एड ये देख आगे बढ़ता है। तभी वहाँ उन्हें फोर्ड अपने साथियों के साथ मिल जाता है और जब वो पूछते हैं क्या उसने जर्मन सोल्जर को बता दिया, तब एड कहता है नहीं, मुझे लगता है वो भी उनसे नफरत ही करती है। तभी वहाँ क्लोई आ जाती है और उन्हें अपने घर में ले जाती है और जब वो पूछते हैं उसके घर में कौन-कौन रहता है तो वो बताती है एक भाई और आंट है। और फिर वो ऊपर की ओर बढ़कर विंडो से देखते हैं जहाँ नाजी जर्मन के सोल्जर चारों तरफ इधर उधर पहरा दे रहे होते हैं और वहाँ के कुछ लोगों को निकाल कर मार भी रहे होते हैं। उसके बाद फोर्ड तिब्बत को बाहर जाके जगह को अच्छी तरह स्टडी करने के लिए कहता है चेस के साथ और जब वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं तभी वो क्लोई को वहाँ से नीचे भेज देता है जहाँ एड भी नीचे जाता है थोड़ी देर बाद। और उस दौरान क्लोई की आंट की अजीब सी आवाज सुनकर जब वो जाकर देखता है तो उसे देखकर शॉक हो जाता है। तभी वहाँ क्लोई भी आ जाती है और कहती है मैंने कहा था ना वो बहुत बीमार है। और उसी दौरान तिब्बत को चेस के साथ वहाँ के गलियों में रास्ते को देखते हुए दिखाया जाता है। फिर सीन शिफ्ट होकर एड के पास दिखाया जाता है जहाँ एड की क्लोई से बात हो रही होती है और वो उसे पूछता है उसकी आंट की ऐसी हालत कैसे हो गई। तब वो कहती है अचानक से कुछ नाजी सोल्जर आके उन्हें ले गए और एक दिन छोड़ गए फिर। और वहाँ क्लोई का भाई पॉल भी होता है। तभी उन्हें कुछ जर्मन सोल्जर की आने की आवाज सुनाई देती है और वो वहाँ से उठ कर जाते हैं और दूसरी ओर फोर्ड विंडो से देखता है जहाँ नाजी सोल्जर डोर की ओर आते हैं और पीटते हैं, जहाँ इतने देर में एड और पॉल को ऊपर छुपते हुए दिखाया जाता है। और फिर क्लोई सबसेट होने पे जब डोर खोलती है तो देखते हैं कि ये वही नाजी सोल्जर रहता है जिसने उसे पहले बचाया होता है और उसका नाम होता है वेफनर। और दूसरी ओर फोर्ड और एड ऊपर से देख रहे होते हैं। तभी वेफनर अंदर आके देखता है कि सब शांत है तो वो अपने सोल्जर को पॉल को देखने के लिए कहता है और जब वो जाके देखते हैं तो पॉल वहीं खड़ा रहता है अपने बॉल के साथ और एड और फोर्ड गन ताने खड़े रहते हैं, पर वो सोल्जर उसे वहीं से देखकर नीचे चले आते हैं और चले जाते हैं। तभी वेफनर क्लोई को कहता है उसके साथ संबंध बनाने के लिए, तो क्लोई कहती है आज नहीं, पर वो जबरदस्ती करने लगता है। वैसे ही एड से ये बर्दाश्त नहीं होता है और वहां आता है अपनी गन के साथ और फिर फोर्ड उसे मारता है और कहता है एड को तिब्बत और चेस को ढूंढ के लेके आओ। और फिर एड को उनको ढूंढते हुए दिखाया जाता है और पहुंचता है ऐसी जगह जहां वो कुछ देखकर शॉक हो जाता है। होता यूं है कि कुछ नाजी सोल्जर कुछ आदमियों को लेके आते हैं और उन्हें जलाने लगते हैं। ये देख वो वहां से आगे बढ़ता है और रास्ते में जाते रहता है। तभी एक गाड़ी आते देख वो रोड के साइड में जाकर छुप जाता है। पर वैसे ही वहाँ एक कुत्ता आ जाता है और एड वैसे ही उस कुत्ते से बचने के लिए उस जाती हुई ट्रक पे चढ़ जाता है जिसमें बहुत सारे मरे लोग रहते हैं। और तभी वो ट्रक अपने डेस्टिनेशन पे पहुंचकर रुकता है तो वो मरने की एक्टिंग कर उन लोगों में छुप जाता है और जब कुछ सोल्जर उन लोगों में से ले जाते हैं तभी वो उठकर उस ट्रक से उतरता है और अंदर की ओर चला आता है जहां उसे बहुत हलचल देखने को मिलता है, जहां एक्सपेरिमेंट हो रहे होते हैं और उसे वहां वो रेडियो स्टेशन भी दिखता है जिसे उसे वहां तबाह करना रहता है। और उसके बाद वो थोड़ा और आगे बढ़ता है तो देखता है कुछ लोग एक बैग में बंद कर रखे होते हैं किसी लिक्विड में और वहां से आगे बढ़ता है थोड़ी दूर और तो उसे कुछ इंजेक्शन भी मिलता है। वो उनमें से कुछ इंजेक्शन को रख कर आगे बढ़ता है जहां उसे उसका दोस्त जैकब मिलता है। वो उसे खोल वहां से एक नाले से भाग निकलता है और जा पहुंचता है क्लोई के घर, जहां तिब्बत भी चेस के साथ आया रहता है और वह हेल्प हेल्प चिल्लाते हुए वहां पहुंचता है। उसके बाद जब फोर्ड उसे पूछता है तो वो उसे बताता है कि जैकब उसे उस चर्च में मिला है और वो सब कोई एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं और उसे वो इंजेक्शन भी दिखाता है। उसके बाद फोर्ड को वेफनर से पूछते हुए दिखाया जाता है उस इंजेक्शन के बारे में, जहां वो उसे कुछ नहीं बताता है तो वो उसे मारने लगता है। इस बीच एड फोर्ड को रोकने की कोशिश करता है तो फोर्ड उसे भी मारता है और कहता है दूर रहो। और तभी वो नीचे क्लोई के पास चला आता है और उसे बात करने लगता है। तभी कुछ देर बाद फोर्ड आता है नीचे, जहां वो उसे बताता है कि उसने कुछ नहीं बताया है और कहता है हमें अपने प्लान पे चलना चाहिए उस चर्च को उड़ाने के लिए। और क्लोई कहती है मेरे डैड की गाड़ी है, तो फोर्ड कहता है हमें गराज दिखाओ। तभी चेस को वेफनर के पास जाते हुए दिखाया जाता है, जहां वो उसे बेहोश समझकर खोल देता है और वो तभी चेस को चेस्ट पे गोली मार देता है। तभी वो आ जाते हैं उस गोली की आवाज सुनकर और उसे फिर से बांध देते हैं। पर जब तक चेस्ट मरने वाला रहता है और मर भी जाता है, पर एड ने जो एक्सपेरिमेंट उस चर्च में देखा था उसे चेस पे करता है और वो इंजेक्शन उसके चेस्ट में डाल देता है, जिससे कि सब समझ रहे होते हैं कि वो मर गया है, पर वो वैसे ही उठकर बैठ जाता है और सब शौक रहते हैं। और तभी वेफनर कहता ये है पावर। और तभी चेस कहता है उसे पानी पीनी है, उसे बहुत प्यास लग रही है, और वो पानी पी के वो बोतल मोड़ देता है एक हाथ से। और जब फोर्ड कहता है क्या तुम खड़े हो सकते हो, तो चेस वहाँ खड़ा होकर कहने लगता है कि मुझे अब बहुत गर्मी लग रही है और अपने कपड़े फाड़ देता है। पर वैसे ही उसे कुछ होने लगता है और वो अपना सर इस कदर मोड़ता है कि वो टूट ही जाता है उसके कॉलर बोन सही। तब अपना सर सीधा कर एड से कहता है तुमने मेरे साथ क्या किया, और उसे मारने लगता है। तभी फोर्ड उसे गोली से मारता है कि वो मर जाएगा। तभी वेफनर कहता है हमें यही 1000 ईयर वाला सोल्जर की जरूरत है। तभी हमें देखने को मिलता है कि चेस फिर से खड़ा हो जाता है और फोर्ड की ओर बढ़ रहा होता है। तभी एड उसे आके अपनी गन से मार मार कर उसके सर को उड़ा देता है। इसी का फायदा उठाते हुए वेफनर पॉल को लेके वहां से भागता है, जहां दूसरी ओर दूसरे नाजी सोल्जर भी वहीं आ रहे होते हैं सुबह होने पे। और जब वो पॉल को बाहर लेके निकलता है तो फोर्ड भी उसके पीछे आ रहा होता है, जहां वेफनर अपने सोल्जर को कहता है फोर्ड और उसके साथियों पे हमला करने के लिए, और वो गोली चलाने लगते हैं। उस बीच टिबेट उन पर ऊपर से गोली चलाने लगता है और फोर्ड भी जाते जाते एक गोली वेफनर को मारता है जो उसके फेस पर लगता है और वो वहां से भाग खड़ा होता है पॉल के साथ। और क्लोई उसका पीछा करती है पर वो गाड़ी पे होने के कारण उसे पकड़ नहीं पाती और जब वापस आके गन लेके जाने लगती है तभी एड उसे रोक फोर्ड से कहता है कि उसे पॉल को बचाना चाहिए। तब फोर्ड कहता है वो हमारा मिशन नहीं है, हमें चर्च के अंदर जाके उस टावर को गिराना है। तब टिबेट भी कहता है हाँ, इस दौरान हम पॉल को एक बोनस की तरह बचा सकते हैं। और फिर उनमें डिसाइड होता है कि वो उसे बचाएंगे। उसके बाद वेफनर को लैब में पहुंचकर इंजेक्शन लगाते हुए दिखाया जाता है, जहां वहां के डॉक्टर उसे मना कर रहे होते हैं। उसके बाद फोर्ड और उसके साथियों को अंदर चर्च में घुसने के लिए प्लान बनाते हुए दिखाया जाता है। तभी क्लोई को प्लान के हिसाब से कुछ नाजी सोल्जर को अपने आप को जानबूझकर दिखा के उन्हें अपने पीछे भगाती है और एक जगह ले जाके उसे एड और फोर्ड के हवाले कर देती है। उसके बाद उस सोल्जर को चर्च के पास आते हुए दिखाया जाता है, जहां जब वो अंदर आते हैं तो उसके मुंह बंदे होते हैं और फिर उन्हें पता चलता है कि उसके बाइक में बॉम्ब है और वैसे ही ब्लास्ट होता है और तिब्बत और जैकब गन फायरिंग करने लगते हैं और वहां के सारे सोल्जर को मारकर हट जाते हैं। जहां दूसरी ओर एड और फोर्ड क्लोई के साथ अंदर चर्च में एंट्री लेते हैं, जहां क्लोई अपने भाई को ढूंढने के लिए दूसरी ओर चली जाती और फोर्ड और एड दूसरे तरफ। उसके बाद क्लोई को दिखाया जाता है जो दूसरे सोल्जर पे गन ताने उनसे पूछ रही होती है पॉल के बारे में, तो वो कहते हैं कि वो जानते हैं और वो क्लोई को अपने साथ लेके जाते हैं। वहाँ दूसरी ओर फोर्ड कुछ सोल्जर को मारकर बॉम्ब सेट करने लगता है और एड को कहता है जाओ उस लैब में और बॉम्ब सेट करो। तभी क्लोई को वो नाजी सोल्जर एक कैबिन में ले जाता है जहां एक्सपेरिमेंट किए लोग होते हैं और वैसे ही जब वो अंदर जा रही होती है तो एड आके उस सोल्जर को मार के वहां से क्लोई को लेके चला जाता है। दूसरी ओर तिब्बत जैकब नाजी सोल्जर को मार कर भाग रहे होते हैं। तभी एड क्लोई को लेके उस लैब में आता है जहां उसे यकीन होता है कि पॉल भी वहीं होगा और उन्हें पॉल मिल भी जाता है। तभी एड क्लोई को कहता है यहाँ से तुम चले जाओ, मैं पीछे से आता हूँ, और क्लोई वहाँ से चली जाती है। और जब क्लोई उसी रास्ते से जा रही होती है तभी वो एक्सपेरिमेंट किया हुआ आदमी वहां आके क्लोई को पकड़ लेता है और फेंक देता है। तो क्लोई पॉल को कहती है भाग जाओ, और पॉल वहां से भाग जाता है। जहां दूसरी ओर क्लोई वहां से भागती है और वो आदमी उसके पीछे जाता है, पर जब तक क्लोई को एक फ्लेम गन मिलने के कारण उसे वो वहीं जला देती है। उसके बाद फोर्ड को दिखाया जाता है जो बॉम्ब सेट कर जब पीछे मुड़ता है तो वेफनर वहीं उसके पीछे रहता है और वो उसे मारने लगता है। जहां दूसरी ओर एड भी जब तक बम सेट कर चुका होता है तभी अचानक से एक डॉक्टर आके एड पे गन तान देता है और उसे खड़ा होने के लिए कहता है। तो उसके बाद एड खड़ा होता है और उसे मारने लगता है और उसे मार देता है। तभी पॉल को बाहर आता दिखाया जाता है, जहां कुछ दूर आगे तिब्बत जैकब नाजी सोल्जर को एक जगह रुक कर मार रहे होते हैं और जब तिब्बत पॉल को देखता है तो जैकब को कवर देने के लिए कह के पॉल को लाने चला जाता है और उसे लेके वापस आता ही रहता है कि गोली उसे लग जाती है। तभी क्लोई को वहां से निकलते हुए दिखाया जाता है, जहां वो गन से उन नाजी सोल्जरों को मार देती है और पॉल के पास जाती है और तिब्बत जैकब के सवालों का जवाब देती है कि वो अभी वहीं है। उसके बाद वेफनर को फोर्ड को मारते हुए दिखाया जाता है और उसे एक चेन पर टांग देता है और उस इंजेक्शन के पावर का शो ऑफ कर रहा होता है। तभी एड वहां आके अचानक से गोली चलाने लगता है और वेफनर गिर जाता है। उसके बाद वो दोबारा उठकर एड को मारने लगता है और इस दौरान फोर्ड अपने आप को उस चेन से उतार कर वेफनर से लड़ने के लिए वो इंजेक्शन खुद ही ले लेता है। जहां दूसरी ओर वेफनर एड को मार रहा होता है और फिर फोर्ड आके वेफनर के चेस्ट में एक पाइप डाल देता है। तभी दोनों में फाइट स्टार्ट हो जाती है और थोड़े लड़ाई के बाद जब वेफनर फोर्ड पे भारी पड़ रहा होता है तभी फोर्ड कहता है एड को एक गोली मारने के लिए और एड वहाँ पर एक गैस सिलेंडर पे गोली मारता है और ब्लास्ट के कारण वेफनर वहाँ बगल के एक गड्ढे में गिर जाता है। और फिर एड फोर्ड को उठा के अपने साथ लेके जा रहा होता है। तभी फोर्ड एड को बाहर कर उस लैब के गेट को लॉक कर कहता है एड से कि तुम चले जाओ, पर एड मना करता है तो फोर्ड कहता है ये चीज इस लैब से बाहर नहीं जानी चाहिए, ये ना उनके पास होना चाहिए और ना हमारे पास। तभी वेफनर को ऊपर आते हुए दिखाया जाता है तो फोर्ड भी उसे देख एक बम जला कर वेट करता है और ये देख एड वहां से भागता है और तभी ब्लास्ट होता है और एड सरवाइव कर जाता है और जाके जैमिंग टावर को ब्लास्ट करने के लिए बॉम्ब में टाइमर सेट करता है और वहां से भागता है और इस दौरान पूरा प्लेस ब्लास्ट के कारण गिर रहा होता है और एड वहां से भागकर बाहर आ रहा होता है। उसके बाद पॉल और दूसरों को दिखाया जाता है जहां सबके रेडियो काम करने लगते हैं और यूएस के मैसेज घूमने लगते हैं कि वो अब यूरोप के बीच तक पहुंच चुके हैं और सब खुशी मनाने लगते हैं। तभी एड को आते हुए दिखाया जाता है जहां तिब्बत और दूसरे फोर्ट के बारे में पूछते हैं तो एड कहता है वो नहीं रहा। उसके बाद सीन शिफ्ट होके एड को अपने सीनियर के पास दिखाया जाता है जहां वो उससे जानकारी ले रहे होते हैं और लास्ट में लैब के बारे में कुछ रूमर्स को लेके पूछते हैं तो एड मना कर देता है कि ऐसा कुछ नहीं था वहां पे और फिर वहां से चला जाता है। उसके बाद उसे तिब्बत के पास जाते हुए दिखाया जाता है जहां दोनों बात करते हैं और कुछ हंसी मजाक करते हैं और उसी के साथ MOVIE का द एंड हो जाता है।